भारतीय वायुसेना के एएन-32 विमान हादसे में शहीद हुए गोहाना के कोहला गांव के रहने वाले 22 वर्षीय पंकज सांगवान का राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया गया। भारतीय वायुसेना के एएन-32 विमान हादसे में विमान में सवार सभी 13 जवान शहीद हो गए थे, जिसमें 3 जवान हरियाणा के थे। पंकज सांगवान अपने माता-पिता के इकलौते बेटे थे। शहीद पंकज 4 साल पहले भारतीय वायुसेना में एयरमैन के पद पर भर्ती हुए थे। जैसे ही शहीद पंकज सांगवान का पार्थिव शरीर गांव में पहुंचा, तभी पंकज सांगवान अमर रहे और देशभक्ति नारों के उद्घोष शुरू हो गए। वहां मौजूद सभी लोगों की आंखें नम थीं। ग्रामीण और दूर दराज से आए लोग शहीद सपूत की एक झलक पाने को उमड़ पड़े। वहां खड़े सभी नम आंखें लेकर मौन खड़े थे। पंकज सांगवान के पार्थिव शरीर का अंतिम संस्कार करने से पहले वायुसेना के जवानों ने सलामी दी।